आज मैं आप लोगों को tenalirama का कहानी सुनाने जा रही हूँ, जिसका नाम है प्रमाण। यदि किसी झूठी बात को बार बार सच्ची बताया जाए या झूठी बात को बहुत से आदमी सच्ची बताने लगे तो वह सच्ची मान ली जाती है। इसी सिद्धांत का सहारा लेकर tenalirama से जलने वाले सभी दरबारियों ने यह फैसला किया कि tenalirama की विरुद्ध राजा कृष्णदेवराय के कान भरे जाएं। सारे दरबारियों ने यह निश्चय किया कि रोजाना अलग-अलग दरबारी एक ही शिकायत राजा से करे तो कोई कारण नहीं कि महीने दो महीनों में राजा अपने प्रिय दरबारी tenalirama के से विमुख हो जाएंगे। बस फिर क्या था, अपने इस फैसले के दूसरे दिन ही उन दरबारियों ने अपने अपने हथकंडों का प्रयोग करना शुरू कर दिया। दरबारी राजा के पास जाकर बोला।
महाराज, कुछ सुना है आपने? क्यों, क्या हुआ?
राजा ने उससे पूछा।
महाराज, अपराध क्षमा करें तो मैं कुछ कहूं।
हाँ हाँ, कहो, क्या बात है? बेझिझक बोलो, क्या है?
महाराज जी सुनने में।
महाराज, सुनने में आ रहा, आ रहा है कि आजकल tenalirama खूब रिश्वत बटोर रहा है। वह आपका परम प्रिय है, इसलिए लोग उसकी हर बात मानने पर मजबूर हैं। यदि लोग आपसे उसकी शिकायत भी करते तो आप किसी भी दशा में उनकी शिकायत पर कभी विश्वास नहीं करेंगे।
उस दरबारी ने काफी प्रभावशाली ढंग से इस बात को कहा।
हा हा हा।
हाँ भाई, यह तो सच है, फिर भी मुझे तुम्हारे साहस की सराहना करनी पड़ती है।
कि तुमने tenaliraman की शिकायत करने का साहस तो किया, पता नहीं इतना साहस तुमने कैसे जुटा लिया। दरबार।
दरबारी ने राजा के मुंह से यह बात सुनी तो ऐसा लगा जैसा उसकी जान ही निकल गई हो। वह दरबारी आया तो था राजा का प्यार पाने के लिए, और प्यार की जगह राजा ने उसे ही झिझक दिया। वह बेचारा अपना सा मुंह लेकर वहां से रफ्फू चक्कर हो गया। पर दरबारी भी काइयां थे, वे अपनी असफलता पर हार मानने वाले नहीं थे। दूसरे दिन एक अन्य दरबारी राजा कृष्णदेव राय के पास गया और उसने भी खूब नमक मिर्च लगाकर tenaliraman की शिकायत की। अब कोई न कोई दरबारी राजा के दरबार में रोज पहुंचता था और tenaliraman की शिकायत करता था। लगभग एक महीने तक दरबारियों की शिकायतों का क्रम चलता रहा। अब राजा को भी उनकी बातें बातों पर थोड़ा विश्वास जमने लगा। राजा कृष्णदेव राय सोचने लगे कि
शायद दरबारियों की बात में कुछ तो तथ्य है। लगता है कि tenaliraman सचमुच में ही रिश्वतखोर बन गया है, तभी तो उसके खिलाफ इतनी शिकायतें आ रही है। tenaliraman को दंड देना चाहिए। यदि दंड नहीं दिया गया तो मेरा न्याय प्रियता मिट्टी में मिल जाएगा और पानी पानी हो जाएगा।
अगले दिन राजा कृष्णदेव राय ने tenaliraman को दरबार में बुलाया और कहा,
तुम, तुम्हारी बहुत शिकायत आ रही है। tenaliraman, तुम्हारे खिलाफ रिश्वतखोरी की शिकायत हमें पिछले एक महीने से मिल रही है।
महाराज, मैं और रिश्वतखोर, यह कभी नहीं हो सकता है। यह तो एक नदी के दो किनारे हैं जो कभी नहीं मिल सकेंगे।
राजा ने कहा।
यही बात मैं भी समझता था मूर्ख बालक। तभी तो मैंने इतने दिनों तक उन शिकायतों पर कोई ध्यान नहीं दिया था, परंतु जब शिकायतों की झंडी लग गई तो मुझे भी उन शिकायतों का विश्वास करना पड़ रहा है। tenaliraman, तुम या तो एक हफ्ते के अंदर अंदर अपनी ईमानदारी का प्रमाण दो, वरना तुम्हें हमारे दरबार का पद छोड़ना पड़ेगा।
tenaliraman ने अपनी बुद्धि से तुरंत यह भांप लिया कि यह सब दरबारियों की उसके खिलाफ एक साजिश है। उसको भरे दरबार में अपमानित कराकर सभी दरबारियों दरबारी मन ही मन बड़े प्रसन्न हुए। tenaliraman बेचारा कर ही क्या सकता था। शर्म से सिर झुकाकर दरबार में बैठा रहा। दरबार समाप्त होने पर राजा ने उसे अपनी बात फिर से याद दिलाई। tenaliraman ने राजा को नित्य की भांति सिर झुकाकर अभिवादन किया और चुपचाप अपने घर चला गया। अगले ही दिन जैसे ही दरबार लगा कि tenaliraman का नौकर आँखों में आँसू भरे दरबार में उपस्थित हुआ और एक पत्र मंत्री जी के हाथ में दे दिया। मंत्री ने पत्र पढ़ना शुरू किया। पत्र में लिखा था।
महाराज।
महाराज, सत सत प्रणाम। कल मुझ, मुझे बे बेकसूर को भरे दरबार में लज्जित हो, होना पड़ा। मेरे सभी दरबारी साथी मेरे खिलाफ आरोप सुनकर भी चुप बैठे रहे। इससे मुझे ऐसा लगा मानो वे भी मुझे दोषी मान बैठे हैं। ऐसी स्थिति को भला मुझ जैसा सत्यवादी कैसे सहन कर सकता था। मैं ऐसे जीवन से मृत्यु को श्रेष्ठ समझकर मर जाना उचित समझता हूँ।
इसलिए मैं स्वयं को नदी के की भेंट कर रहा हूँ। भगवान आपको लंबी उम्र दे। आपने जो स्नेह मुझ मुझे दिया उसके लिए मैं जन्म जन्मांतर तक आपका आभारी रहूँगा। आपका tenali
पत्र को सुनते ही राजा कृष्णदेव राय की आँखें भीग गई। वे बोले,
मैं भी कैसा पागलपन कर बैठा। वो कुछ लोगों की शिकायत सुनकर ही tenali राम को दंड सुना बैठा। tenali राम जैसा अनमोल हीरा इस दरबार में अब कहाँ से मिलेगा।
आप बिल्कुल सच कहते हैं महाराज। tenali राम बहुत ही बुद्धिमान था। उसकी जगह की पूर्ति हो पाना असंभव है। वह राजभक्त था, विद्वान था, सत्यवादी था, ईमानदार था और इन सब गुणों के साथ साथ वह सबका हितैषी और प्रसन्नचित्त रहने वाला इंसान भी था।
राजा कृष्णदेव राय, राय ने देखा कि tenali राम की प्रशंसा करने वाले और कोई नहीं, दरबारी थे जिन
जिन्होंने
जिन्होंने कुछ दिन पहले tenali राम की शिकायतें करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। राजा को अपनी भूल का आभास हो गया, किंतु अब क्या हो सकता था।
अब तो गलती कर बैठा है।
उन्होंने तत्काल आदेश दिया।
आज की बैठक शोक सभा के रूप में होगी। सभी सच्चे मन से tenali राम की आत्मा के शांति के लिए प्रार्थना करें और tenali राम के गुणों की चर्चा करें।
आज्ञा का तुरंत पालन हुआ। कुछ देर मौन रखकर tenali राम की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की गई। फिर सभी दरबारियों ने tenali राम के गुणों की चर्चा की।
अभी यह शोक सभा चल ही रही थी कि तभी भरे दरबार में एक जटाधारी अपना जटाजूट उतार कर फेंकता हुआ आ खड़ा हुआ और बोला,
महाराज की जय हो, महाराज की जय हो। महाराज ने अपने श्रीमुख से और मेरे सभी दरबारी दोस्तों ने मुझे एक स्वर से ईमानदार और सत्यवादी बताया है। यह तो मेरी सच्चाई का सबूत आपको मिल गया न।
यह नकली जटाजूटधारी tenaliraman स्वयं ही थे। राजा कृष्णदेवराय ने जब tenaliraman को इस रूप में देखा तो हंसते हुए बोले,
बैठो यहाँ।
tenaliraman, तुमसे तो कोई नहीं जीत सकता। तुम्हारी बुद्धिमत्ता का पार पाना बहुत मुश्किल है। यह नाटक रचाकर तुमने न केवल अपने आप को निभान साबित कर दिया है, निर्दोष साबित कर दिया है, बल्कि अपने आ, आलोचकों के मुंह पर तमाचा भी जड़ दिया है।
यह सुनकर tenaliraman बहुत खुश हुआ।
चतुरता मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है। जो चतुर नहीं है वह जीवन में कुछ नहीं कर सकता है। जैसे tenaliraman की छोटी छोटी मनोरंजक कहानियाँ आपको चतुर बनाने में और स्थित समय अनुसार कार्य करने में सीख देने के लिए सर्वोत्कृष्ट है। यह कहानियाँ न केवल आपका मनोरंजन करेगी वरना आपको चतुर भी बनाएंगे। परिवार के प्रत्येक सदस्यों के लिए यह कहानी सुनना बहुत अनिवार्य है। और यह कहानी सुनने के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए।
और यह।